किसमत का कोई पता नहीं हो तक कब किसी किसमत किस टाइम बदल जाए कब राजा को रंग को रंग को राजा बना दे कब किसकी किसमत चमक जाए ऐसा ही कुछ हुआ महराश्ट वे किसान के साथ और एक बकरी ने उसे लखपती बना दिया तरसल महराश्ट के नेवसा में एक किसान बकरिया पालता है उसके पास एक अफुरी की बकरी भी है इसी बकरी ने उसकी किसमत बदल दी गाईज आपको बता दे एहमदनगर के नेवसा तालुका के भेंडा में रहने वाले संदी परसराम मित्तल की इस अफ्रीकी बक्री की कीमत 1,50,000 रुपय है जो एक बुलेट की कीमत के बराबर है संदीब मित्तल की एक समरिदी बोर बक्री फारम भी है जिसे वे काफी वक्त से चला रहे है उनकी बक्रियों के टहने में अफ्रीकी नसल की बक्री का वजन परते दिन 300 से 350 गराम तक बढ़ जाता है इसलिए इस बक्री की बाजार में काफी मांग है संदीब मित्तल इस बारे में बताते हुए काफी खुश होते हैं आपको बता दे कि नेवसा तालुका के भेंडा से तालुक रखने वाले संदीब मित्तल इस बक्री को सम्रिदी बक्री फारम से तीजस बोहाइट रहनार फार्टन मलहारी बोर बक्री फारम को हाल हीमेक लाकी 50,000 रुपे में बेच दिया बक्री खरीदने के बाद उन्हें इस बात का संदोश हुआ कि उन्होंने घाटी का सोधा नहीं किया सम्रिदी बक्री फारम के मालिक संदीब मित्तल ने अफ्रिकी बक्री को एक लाक 51,000 रुपे में बेचा तो तमाम इस थानी लोग वहाँ पहुँच गए उसके बाद इस बक्री की चारोर चर्चा होने लगी आपको बतादे कि फिलहाल संदीब मित्तल के पास 15 अफ्रिकी नसल की मादा बक्रियां है ये हर साल लगबा 15 से 16 लाक रुपे कमाते हैं उन्होंने बक्री फारम का कारुबा साल 2016 में शुरू किया था जिससे वे अब तक कई लाक रुपे कमा चुके हैं इस बक्री की खास बात ये है कि इस बक्री का वज़न परती दिन 300 से 350 गराम तक बढ़ जाता है ये बक्री तीसरी पेड़ी की है और दक्षणी अफ्रिका से आयतित मेल बक्री से मैटिन से जानी जाती है बक्रियों के बच्चों का वज़न परती दिन 400 से 450 गराम बढ़ता है बक्री को परती दिन 1 किलो खाना खिलाना होता है जिसके लिए रोज 30 से 35 रुपे खर्च होते हैं किसान संदीब का कहना है कि एक बक्री 2 लाक रुपिय कमाती है गाइस वीडियो को लाइक अमें शेयर और हमाई चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलेगा